काफी सारे open source apps के उपर में वीडियो बना चुकोंगे कि आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो में The name is in your app manager काफी डिफरेंट सा ये एप है और कैसे ये आपके लिए काफी फायदे मन हो सकते है उसके बरहे में बात करेंगे इस वीडियो में सबसे पहले ये है इस app की setup process जो कि आप यहाँ पर notice कर पाएंगे जहांपर आप इसमें इसका fonts है वो आप adjust कर सकते हैं example लिए जो भी font आप adjust करेंगे आप देखे आपकी पूरी यूवाई है उस तरह से सेट हो जाएगी काफी सारे font के options आपको देखने को मल जाएंगे यानि कि of course अगर आप Android 12, Android 13 यूज़ करें तो आप material new theming को यूज़ कर सकते हैं and by the way अगर आपका device rooted है तो आप इस root method को apply कर सकते हैं मेरा device जो है rooted नहीं है तो इसलिए मैं उसके बारे में बात नहीं करूँगा of course इस channel पर आपको ज़्यादा वीडियो जो हैं इस app को open करूँगा मुझे इस app के बारे में बहुत सारी information देखने को मिल जाएगी उसका package name etc और ये हैं उसके usage stats किस time पर कितने बज़े कितनी देर के लिए मैंने इस app को open किया था और last time कब use किया था इस app में आप कुछ notes लिख सकते हैं ताकि आपको पता लगेगा कि आपने कब इसको चेक किया है यह बहुत ही कमाल के stats और किसी भी Android अप में आपको यह options देखने को नहीं मिलते हैं as far as I know काफी सारे apps मैंने drive किया और आप यहां से उसको देख सकते हैं आप ले स्टोर पर available होगा तो आपको वहां से देखने को मिल जाएगा कुछ यहां पर इसको एक्स्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं और यहां सब्सक्राइब सेटिंग्स उपन करेंगे ना तो यह इस app की सेटिंग्स के लिए तो आपको इस app को उपन करना बढ़ेगा तो यह काफी एक डिफरेंट सा कंसेप्ट है जो शायद किसी भी आंडूइड अप में अविलेबल नहीं है और आप इसको अपने इस app से sort भी कर सकते हैं आपके पास sorting के option मेरे ख्याल से यहां पर नीचे available हैं बिल्कुल आप यहां से उसको sort कर सकते हैं कि time use के इस अप से data sent, data received यह options आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे आपके पास mobile data से कितना data आपने यहां पर send किया, receive किया wifi से कितना data send किया, receive किया वो सबी options आपको देखने को मिल जाएंगे और यह जो data है यह जो by default आपको weekly बताएगा आप monthly data देखेंगे तो आप देख सकते ही मेरा जो सबसे ज़्यादा डेटा है wifi पर यूज़ होता है, because मैं सबसे ज़्यादा wifi की यूज़ करता हूँ और YouTube पे मेरा around 2GB, Instagram पे around 5GB तो यह काफी useful stats हो सकते हैं आपके लिए क्यूंकि आपको इस टाइम पे इन सब चीज़ों की ज़रूरत बढ़ सकती है चीज़े काफी अच्छी लगी मुझे इस app में और इसकी जो default यूई है यह कुछ कमाल के features हैं और इतने सारी features एक इस app में देखने को बलते हैं काफी अच्छी choice है वन तिंग जो मैं आपको भी बताना भूल गया हूँ वो actually में यह है कि यह पर trial version में आपको देखने को मिलेगा अगर आप इसे use करेंगे example के लिए 15 days का trial period आपको देखने को बलता है by default तो आप यहां से देख सकते हैं 15 days के बाद आपको क्या करना है I think so you are smart enough आप android यूज़ करते तो आप इतने smart तो होंगे कि कैसे इस चीज़ को आप करेंगे तो मैं इसके बारे में बात नहीं करूंगा और यह कुछ इसकी features की बात करेंगे तो मेरे ख्याल से इसके बारे में बात करने के ज़्यादा ज़रूरत नहीं है में फीचर से वो मैं आपके साथ अलेड़ी शेयर कर चुका हूँ और इस हैप को कस्टमाइज करना है तो वो आपके बास options अवेलिबल है कि अगर आपको मौनेट थीमिंगा सपोर्ट चाहिए या नहीं चाहिए या फिर बाकी सब चीज़े है तो बस से इस अपताच कि कर दो कर दो कर दो